देश भर में नई शिक्षा नीति को लागू किए तीन साल पूरे हो चुके हैं। नई शिक्षा नीति विद्यार्थियों को मनपसंद विषयों को चुनने की स्वतंत्रता देती है। शिक्षा नीति में स्थानीय भाषाओं को प्राथमिकता दी गई है। इससे विद्यार्थी ज़मीन से जुड़ेंगे। अंग्रेज़ों ने बाबू बनाने के लिए शिक्षा नीति लाई थी, उसको बदलना ज़रूरी था। अब ये बदलाव देश में नए युग की शुरुआत है। नई शिक्षा नीति शिक्षा में गुणवत्ता लाने के साथ साथ विद्यार्थियों को आत्मनिर्भर बनाने की बेहतर शुरुआत है। नई शिक्षा नीति के तीन साल पूरा होने पर भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान में पत्रकार वार्ता आयोजित की गई। संस्थान नई शिक्षा नीति को सुदृढ़ बनाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है। यहाँ जो स्कॉलर आते हैं, वे इसमें अहम योगदान दे सकते हैं। डिग्री होल्डर होना ही ज़रूरी नहीं है, धरातल से जुड़ना ज़रूरी है, तभी शिक्षा और देश आगे बढ़ सकता है।
आ, मेरा नाम डॉक्टर आनंद कुमार है और आज हम लोगों ने और आपने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए ऑर्गेनाइज की है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का कैसे इवोल्यूशन पिछले तीन सालों में हुआ है। तीन साल पहले ये पॉलिसी बनी थी और हम लोग कहाँ तक सक्सीड किए हैं और हमारे आईआईएएस का क्या उसमें योगदान और प्रतिभागिता रही है, उसके विषय में हम लोगों ने बहुत विस्तार से चर्चा की।
क्या लगता है जो आई आई ए एस है उसका कितना?
उसका कंप्लीट रोल रहा है। हम अपने दायरे में जो जितना भी हो सकता था, जितनी भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की एक्सपेक्टेशन हमारे जैसे इंस्टीट्यूशन से है, वो हमने पूरी फुलफिल की और उसको और भी बढ़ा रहे हैं। उसमें कोई कमी नहीं रखी। जैसे ही ये एजुकेशन पॉलिसी आई और उसमें हम लोग जुड़ गए।
कितना फ़ायदा जो है युवाओं को इससे होने वाला है?
ये हमारे इंस्टीट्यूट का रोल युवाओं और यूनिवर्सिटी टाइप की एजुकेशन का नहीं है, तो डायरेक्ट रोल तो नहीं होगा, मगर जो हमारे यहाँ से तमाम लोग बाहर निकलते हैं, वो जो यहाँ से लेके जाते हैं, वो उसको उसका विस्तार करते हैं अपने इंस्टीट्यूशंस में, अपने समाज में। तो युवाओं के को का माने चूँकि यहाँ पे एम ए, बी ए या एम फिल या पी एच डी के प्रोग्राम्स नहीं होते हैं, तो डायरेक्ट, मगर युवाओं के जो टीचर्स हैं और उनकी जो प्रेरणा स्रोत हैं, वो लोग यहाँ पे आते हैं और वो लोग यहाँ पे परिवर्तित होके जाते हैं और यहाँ परिवर्तन में मदद भी करते हैं।